क्या आप जानते हैं कि जिस एस्टरॉइड ने धर्ती से डाइनोसोर का अंत किया था पहक कहां से आया था तो चलिए हम आपको बताते हैं नमस्कार आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पीपल्स बॉइस में नो जंजट नो बगवास सीध एफेक्ट्स की पार एक 9.6 किलो मीटर चौड़ा एश्टराइड धर्ती से टकराया था जिसके बाद धर्ती पर सुनामी भूकम पुच्वाला मुखियों के भटने बार जैसे कई आपदाए एक के बाद एक सुरू हो गई जिससे धर्ती पर उस समय रहने वाले डाइनोसोर की प्रियाती खत्म ह भाद से बो डाइनोसोर जो उड़ नहीं सकते थे कई सालों के अध्यन के बाद अब बैग ज्याने के हैपता करने में सफल हो पाए हैं कि आखिरकार ये एश्टराइड अंत्रिक्ष के किस कोने से आया था हैरानी की बात ये है कि ये जानलेवा एश्टराइड हमारे ही सौर मंदल से आया था नई स्टेडी के मुताबिक हमारे सौर मंदल के एक ओने से आय इस एश्टराइड ने धख्ती पर भारी सबाई मुचाई ये गहरे रंग का प्राचीन एश्टराइड था ये हमारे सौर मंदल के मुख्र एश्टराइड बेल्ट से धख्ती की तरफ आया थ यह बेल्ट मंगल के रहे और ग्रस्पित्री रहे के बीच में इस्तित है। इस बेल्ट में लाखों की संख्या में डार्क एस्टराइड हैं। डार्क एस्टराइड वो पत्थर होते हैं चिनका निर्मार गहरे रंग के रसायनों से होता है। ये अन्न एस्टराइड की तुल कि मुझे इस बात पर अब भी संदे है कि इतनी दूर से आने वाले एस्ट्राइड का इतना तगड़ा असर हुआ होगा इस बात को लेकर अब भी स्टडी चल रही है लेकिन यह आया तो मंगल और भ्रस्पत बेल्ट से ही है मेक्सिको के यूकाटन त्राइदीप पर यह इस भी मिल चुके हैं गड़े की मिच्ची की जांस करने बस पता चला कि जिस बस्ति ने यहां बचकर मारी थी वह कार्वनेनियस कॉंड्राइड है उन्होंने करोड़ों सालों का विसलेशन किया इसमें उन्होंने थर्मल उर्जा गुर्तवा करसंड बल ग्रहयों द्वारा अपने एस्ट्राइड को छोड़ देना आद देगा नतीजा यह आया कि पिछले 25 करोड साल में सिर्फ एक एस्ट्राइड अपने बेल्ट के बहारी हिस्से से निकल कर बाहर आया और धर्टी से टकर आया चिक्सलूप क्रेटर एकलोता ऐसा गड़्डा है धर्टी पर जिसक अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथ में बेल आइकन को भी आल पर सलेक्ट करतें धन्यवाद